श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दोस्तों, हर हर महादेव। सत्यम शिवम सुंदरम जो हमारी कथा चल रही है उसमें पूज्य गुरुजी ने एक नया उपाय बताया है, ठीक है। उस उपाय के हम बारे में बात करेंगे। उससे पहले मैं आप सभी लोगों से बोलना चाहती हूँ, जो भी लोग मेरे चैनल पर नए हैं चैनल को जो है सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और वीडियो को शेयर कीजिए। तो आपको क्या करना है, पांच बेलपत्र ले लेना है और एक तांबे के पात्र में आपको जो है जल ले लेना है, ठीक है। ये लेकर के आपको सोमवार के दिन मंदिर चले जाना है, ठीक है। और आपको जो है जब भी मैं बेलपत्र की बात करूँ तो बेलपत्र जो है बिल्कुल कटे फटे कहीं से नहीं होने चाहिए, ठीक है। फिर आपको क्या करना है, आपको जैसे कि पता है हमारे शिव जी जहाँ बैठे होते हैं वहाँ पर जो है अलग अलग भगवान के स्थान है। तो सबसे पहला बेलपत्र जो चढ़ेगा वो सीधा चढ़ेगा गणेश भगवान के स्थान पर, फिर वहाँ थोड़ा सा आपको जल चढ़ा देना है, ठीक है, थोड़ा सा। फिर आपको दूसरा बेलपत्र जो है वो कार्तिक जी के स्थान पर चढ़ाया जाएगा और डंडी वाला जो भाग है इन सब में मैं बता रही हूँ ये जलाधारी की तरफ ही रखना है आपको, ठीक है। और बेलपत्र होगा सीधा। फिर आपको थोड़ा जल चढ़ाना है। फिर माता अशोक सुंदरी के स्थान पे आपको तीसरा बेलपत्र चढ़ाना है, वहाँ पे आपको फिर थोड़ा सा जल चढ़ा देना है। फिर उसके बाद में हमारे जो माता पार्वती का हस्तकमल है वहाँ पे आपको जो है चौथा बेलपत्र चढ़ाना है, वहाँ पे भी फिर बेलपत्र चढ़ाने के बाद आपको थोड़ा सा जल चढ़ा देना है, ठीक है। पांचवा बेलपत्र जो है अब की बार उल्टा चढ़ेगा, वो आपको पता ही है शिव जी को उल्टा ही चढ़ता है। और डंडी का जो भाग है वो जलाधारी की तरफ आपको रखना है, ठीक है, आया समझ। और पत्ते का जो मुख है वो आपकी तरफ, ठीक है, आप उत्तर दिशा की ओर मुख करके खड़े रहिएगा, ठीक है। फिर जो बचा हुआ जल होगा, जितना भी जल बचा हुआ है फिर आपको नहीं बचाना है, ठीक है। फिर आपको पूरा जल आपकी मनोकामना बोलते हुए ओ श्री शिवाय नमस्तुभ्यम मंत्र का जाप करते हुए आपको चढ़ा देना है। और जब आप ये पांच बार जहाँ जहाँ आपको मैंने बताया है वहाँ आप जब जल चढ़ाएंगे तो वहाँ आपको श्री शिवाय नमस्तुभ्यम मंत्र का जाप करते हुए ही आपको जल चढ़ाना है। और जब आप शिव जी को चढ़ा रहे हैं तब आपको आपकी मनोकामना बोल देनी है। आप देखेंगे ऐसा एक दो सोमवार करके देखिए, पांच सोमवार करके देखिए, आपकी जो भी मनोकामना है अटकलें चल रही काफ़ी टाइम से, पशुपति व्रत कर लिए, ये उपाय कर लिया, वो उपाय कर लिया, काम नहीं कर रहा है, ये नया अपना जो है अपना उपाय इसको आप करिए, जीवन में अपनाइए, ठीक है। ये मैं आपके लिए जो है गुरुजी की कथा से लेकर के आई हूँ। अब जो है मैं आपसे अगले वीडियो में मिलूंगी, तब तक के लिए श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।